दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं पीम किसान योजना के बारे में दोस्तो पीम किसान योजना को लेकर बिहार में एक नोटिक जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि 16,74,000 किसानों को पीम किसान योजना का पैसा नहीं आएगा तो दोस्तो पीछला किस्त मतलब की 12 किस्त के टाइम में EKYC कराने को कहा गया था और उस टाइम में EKYC अनिवार्ज नहीं था मतलब की अगर आपका EKYC नहीं हुआ रहेगा तब भी PM किसानी योजना का पैसा आने वाला था और आया भी लेकिन दोस्तो पीम किसानी योजना का अगला किस्त मतलब का 13 किस्त के लिए आपको EKYC कराना ही होगा बिना EKYC किये पीम किसान का पैसा नहीं आएगा और साथ ही आपका खाता है NPCI के से लिंक होना चाहिए तो दोस्तो बिहार में 85 लाग किसान में 16 लाग 74 हचार ऐसे किसान है जिनका जीवन परमानी करन नहीं हुआ है तो दोस्तो अगर आपका जीवन परमानी करन मतलब कि EKYC कराना चाहेंगे तो इसको आप आधार OTP के द्वारा भी कर सकते हैं इसके लिए आप PM किसान के website पर जाएंगे फिर उसमें EKYC वाले option पर click करेंगे उसके बाद अधार नंबर को इंटर करेंगे फिर OTP आएगा और उस OTP को इंटर करके आप अपना EKYC कर सकते हैं बिना किसी fingerprint के और दोस्तों अगर आपके अधार कार में mobile नंबर लिंक नहीं है तो आपको अपने पास के CSP सेंटर या सहज केंदर पर जाकर 15 रुपिय का सुल्क देकर EKYC जीवन परवाणनी करन करा सकते हैं तो दोस्तों इसी अपडेट में यहीं बताया गया है कि बिहार में 16,74,000 किसान ऐसे हैं जो PM किसान के अगले कित से बंचित रह सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको याद नहीं है कि EKYC हुआ है या नहीं त दोस्तों अगर बात करें कि PM किसान योजना का पैसा कब आएगा तो दोस्तों जैसा कि मैं पिछले वीडियो में बताया था कि सरकार की तरब से बोला गया है कि आपको अपने खाते को NPCI से लिंक कर देना है जो कि 15 दिन के लिए टाइम दिया गया है तो दोस्तों ओ टाइम जो है जनवारी के लाच तक होता था तो चरपान दिन एक्स्टा मान ले तो मतलब कि अगले महीने फेबरवारी के फर्स्ट वीक से पीजम किसान योजना का पैसा आने लगेंगे तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मिलते हैं फिर से नेक्स वीडियो में नेक्स अजय करेंगे रह